अस्सलामुअलैकुम, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ baingan ki sabji जो बनेगी बहुत ही कुरकुरी और खाने में ये बनेगी बहुत ही टेस्टी। आपने baingan ki sabji तो कई बार बनाई होगी, पर इस तरह से कुरकुरी baingan ki sabji आप पहले नहीं बना पाए होंगे, तो ये वीडियो देखकर आप ज़रूर बनाइएगा जो बहुत ही टेस्टी बनेगी। तो पहले हमें ले लेना है दो टेबलस्पून इसमें मूंगफली। तो ये देखिए कच्ची मूंगफली मैंने ले ली है जिसे मैंने पैन में डाल दिया है और अब हम इसे भून लेंगे जब तक कि मूंगफली का छिलका जो है वो डार्क नहीं हो जाता और ये अच्छे से भुन नहीं जाती। ये देखिए हमारी मूंगफली की बहुत ही अच्छे से यहाँ पर भून रही है और फिर जब इस तरह से कलर आ जाएगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे पाँच सूखी लाल मिर्च और इसे मैंने दो टुकड़ों में कट कर लिया और उसे भी डालकर हमें बस एक मिनट के लिए, एक मिनट से भी कम मैंने भुना है, बस लो फ्लेम पर हमें इसे मिक्स करते हुए आधा मिनट तक ही भुनना है और फिर इसे एक प्लेट में निकाल लेंगे ठंडा होने के लिए और फिर हमें इसे पीसना है। तो यहाँ पर मैंने वही पैन में फिर से ऐड कर दिया है तेल। तो यहाँ पर हम ऐड कर देंगे दो टेबलस्पून तेल और तेल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तब हम इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून राई, एक टीस्पून उड़द की दाल और एक टीस्पून हम इसमें ऐड करेंगे चने की दाल। जब सारी चीज़ें इस तरह से देखिए तड़क जाएगी तो इसे कुछ सेकंड के लिए हम सौते कर लेंगे। तो लगभग तीस सेकंड तक मैंने सौटे किया। उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। तो यहाँ पर एक छोटी प्याज मैंने ले ली है बारीक कटी हुई और प्याज को हम यहाँ पर भून लेंगे लगभग दो मिनट के लिए। साथ ही साथ मैंने फिर से इसमें ऐड की है तीन सूखी लाल मिर्च। इससे ही बहुत अच्छा हमारी जो baingan ki sabji में टेस्ट आने वाला है और मिक्स करते हुए मैंने भून लिया। ये देखिए प्याज भी हमारी सॉफ्ट हो गई है। साथ में मैंने कढ़ी पत्ता और बैगन डाल देंगे। तो ये 250 ग्राम मैंने बैगन लिए थे जिसके मैंने इस तरह से लंबे और पतले टुकड़े किए हैं, ये देखिए। और ये बैगन डालने के बाद हम यहाँ पर इसे भूनेंगे तीन से चार मिनट के लिए हाई फ्लेम पर। तो बैगन को हमें यहाँ पर बहुत ही अच्छे से भुनना है तीन से चार मिनट तक हाई फ्लेम पर। ये देखिए कितने अच्छे से हमारे बैगन जो है वो भून चुके हैं। जब भी आप बैगन कट करें तो उसे पानी में डाल दें तो इस तरह से आपके बैगन जो है वो काले नहीं पड़ेंगे। तो जब भी आप बैगन को कट करें तो उसे डायरेक्ट पानी में डाल दीजिएगा। तो ये baingan ki sabji को मैंने तीन से चार मिनट तक भूना। उसके बाद मैंने छः से सात कली लहसुन की क्रश की हुई डाल दी है। उसका छिलका भी मैंने नहीं निकाला है, बस हमें ऐसे ही कूट लेना है लहसुन की कलियों को थोड़ा सा। छः से सात कली लहसुन की मैंने ली थी और वो डालने के बाद एक मिनट तक भूना। उसके बाद हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और नमक हम इसमें ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार और मिक्स करते हुए फिर से हम इसे भूनेंगे एक मिनट के लिए। ऐसे ही हमारे बैगन जो है वो बहुत अच्छे से गल जाएंगे क्योंकि जैसे आप देख रहे हैं बैगन के हमने पतले पतले पीसेस रखे हैं। तो ये हल्दी और नमक डालने के बाद मैंने फिर से एक मिनट के लिए बैगन को भून लिया।
ये देखिए इस तरह से। तो जब बैगन भुन जाएगा तब हमें ये मसाला जो हमने लाल मिर्च ली थी और मूंगफली ली थी उसे हमें पीस लेना है और इस तरह से देखिए हल्का सा दरदरा रखना है, एकदम पाउडर नहीं करना है। इस तरह से देखिए हल्का दरदरा रखना है, एकदम भी नहीं। और फिर वो जो पीसा हुआ मसाला है वो हम इसमें डाल देंगे। इससे हमारे बैगन में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। तो ये सारा मैंने जो मूंगफली और लाल मिर्च को पीसा था वो मैंने डाल दिया है। अब इसे हमें मिक्स करना है। यहाँ पर मैंने गैस की फ्लेम अभी फ़िलहाल लो रखी है और लो फ्लेम पर हम मिलाते हुए यहाँ पर मिक्स करेंगे अच्छे से और दो मिनट के लिए हम यहाँ पर भूनेंगे। मिक्स करने के बाद गैस की फ्लेम हम हाई कर लेंगे और हाई फ्लेम पर हम दो मिनट तक भूनेंगे। ये देखिए इस तरह से। जैसे आप देख रहे हैं हमारे बैगन जो है वो बहुत ही कुरकुरे अभी हो चुके हैं क्योंकि हमने इसे बिना पानी का इस्तेमाल करे ही तेल में ही भूना है। और ये मूंगफली डालने के बाद हाई फ्लेम पर मैंने दो मिनट बहुत ही अच्छे से भून लिया। अब हम इसे रख देंगे दो मिनट के लिए बिल्कुल लो फ्लेम पर पकने के लिए। और जब दो मिनट तक लो फ्लेम पर हम इसे पका लेंगे तब हम इसे कर लेंगे गैस बंद करके सर्व। ये देखिए मैं आपको बता देती हूँ, एकदम कुरकुरे हमारे बैगन और ये बहुत ही टेस्टी बनते हैं। जो बैगन नहीं खाना पसंद करते हैं वो भी इस तरीके की जब सब्ज़ी बनेगी तब बैगन खाना ज़रूर पसंद करेंगे। और ख़ास करके आप ये सब्ज़ी को सर्व करें चपाती के साथ, रोटी के साथ, या फिर आप इसे राइस के साथ भी सर्व कर सकते हैं अगर आपके दाल राइस आपने बनाया है तो। इस तरीके से आप ये baingan ki sabji बनाकर ज़रूर खाएँ, सभी को बहुत पसंद आएगी। और हमेशा वाली baingan ki sabji से बहुत अलग ये सब्ज़ी बनती है जिसमें हमने हरी मिर्च का भी इस्तेमाल नहीं किया है, सिर्फ लाल मिर्ची में इसको पकाया है। एकदम कुरकुरी, अंदर से गली हुई और मूंगफली का टेस्ट इसमें बहुत अच्छा आता है।